वो देख लंगड़ा जा रहा है, लंगड़ा है, लंगड़ा, ऐसे थोड़ा तो बुरा लगता है।
हम्म।
कैंपस काफ़ी अच्छा है यूनिवर्सिटी का, पनीर का सब्जी, <laughs> चावल, हाँ मिठाई भी होती है।
और मिठाई भी होती है।
अपनी ज़िंदगी जिए खुल के। मैं ये कहूँगा कि एडमिशन ले, काफ़ी अच्छा है, पढ़ाई भी अच्छी है यहाँ की, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, हरी भरी है पूरी यूनिवर्सिटी, लोग काफ़ी हेल्पफुल है और एडमिशन लेंगे तो काफ़ी बेटर होगा इन लोगों के लिए।
राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय में अभी हम हैं और Pwd से चयन होकर आए यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं एक स्टूडेंट हमारे साथ हैं। सबसे पहले हम आपको उसका पूरा दिखा देते हैं। भाई साहब हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं अपनी लाइफ में, तो ज़रूरी हो जाता है कि उनको एक सभी लोगों को आपको दिखाना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपका नाम जानूंगा।
मेरा नाम राहुल रंजन वर्मा हुआ और मैं बिहार से हूँ। हाँ, बिहार चंपारण से।
बिहार से हैं आप? तो हाँ, जैसा मैं आपको देखता हूँ आप अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल करते हैं, लाइक यूनिवर्सिटी में भी, डिपार्टमेंट्स में भी, और इधर उधर जब भी जाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको चलने में भी थोड़ी प्रॉब्लम होती है।
हम्म हम्म।
तो आप इतनी प्रॉब्लम्स को झेल कर, इतनी जो है चुनौतियों का सामना करके यूनिवर्सिटी तक का सफ़र आपका कैसा रहा, वो थोड़ा बता दीजिए।
हम्म हम्म हम्म। अ, मैं यही कहूँगा कि अभी तक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल हुआ है मतलब मेरे लाइफ में, क्योंकि जब यूनिवर्सिटी तक तो अच्छा रहा सफ़र, यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराए और पढ़े और एक्स्ट्रा करिकुलम में भाग लेते रहे।
हम्म।
जैसे अभी हम खुद ही कराने वाले हैं, मतलब अभी बात करने वाले हैं अपने सर से जो हमारे कमेटी मेंबर के हेड हैं, उनसे कि हम Pwd के लिए एक छोटा सा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराएं, ताकि जो थोड़ा वैसा है कि नहीं मेरे से नहीं हो पाएगा या तो हम उन लोगों के लिए मोटिवेट बने, मतलब मोटिवेट करें हम उन लोगों को, ताकि वो लोग यहाँ आए।
बिल्कुल।
कभी भी आप ये मत सोचिए कि आपके पास कोई एक अंग नहीं है या आप डिसेबल है तो आप बहुत नीचे हो। कभी भी ऐसा सोचिए कि हम कर सकते हैं। अगर हमको अभी 3 किलोमीटर पैदल चलना है तो हम ये सोच के बैठ जाएंगे कि नहीं हम नहीं चल सकते हैं, तो आप नहीं चल पाइएगा। आप ये सोचिए कि हम चल सकते हैं, हम थोड़ा धीरे चलेंगे, औरों के अपेक्षा हम थोड़ा धीरे चलेंगे, पर हम 3 किलोमीटर पैदल जाएंगे, तो आप कर सकते हैं। आप पहले से साहस हार जाइएगा तो कुछ नहीं कर सकते। फिर कैंपस काफ़ी अच्छा है यूनिवर्सिटी का, काफ़ी मतलब हरा भरा है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ के लोग हेल्पफुल हैं, कहीं भी जाते हैं तो हेल्प हो जाती है। किसी भी तरीके का हेल्प चाहिए, यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेटिव हो या फैकल्टी मेंबर हो, हमारे एचओडी सर हो या कोई भी हमारे फ्रेंड हो, अगर मुझे किसी तरीके की आवश्यकता होती है तो मेरा मतलब हो जाता है इजीली काम सब। मैं बिहार से हूँ और मुझे भी थोड़ी कभी-कभी ऐसा मेरे अंदर से फील होता है कि मैं नहीं कर पाऊँगा, या फिर भी मैं हिम्मत करता हूँ, मैं करता हूँ उस चीज़ को और उस चीज़ को पूरा भी करता हूँ।
हम्म।
तो मैं यही सबको कहूँगा कि कभी भी हिम्मत नहीं हारो, वो कोई भी हो, एक आम इंसान हो या हमारी तरह Pwd हो या कोई भी हो, कभी हिम्मत हार जाओगे तो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए हिम्मत रखो और धीरे-धीरे आगे बढ़ो, बहुत आगे जाओगे। हॉस्टल में मुझे रूम अच्छा मिला है, पेंट्री रूम मैंने लिया है और मैंने बोला था कि Pwd के लिए, तो फिर मुझे पसंद नहीं आया है रूम, तो मैंने खुद ही छोड़ दिया।
अच्छा।
हाँ, लेकिन गर्म पानी की व्यवस्था है अभी ठंडा में, खाने पीने की अच्छी व्यवस्था है, रहने की अच्छी व्यवस्था है।
हम्म। खाने पीने के सातों दिन में कौन से दिन का मतलब क्या खाना जो है आपको सबसे बढ़िया लगता है?
सबसे अच्छा गुरुवार के रात का खाना लगता है, पनीर का सब्जी, <laughs> चावल।
क्या मिलता है? और मिठाई भी होती है एक।
हाँ, मिठाई भी होती है। अपनी ज़िंदगी जिए खुल के। जो ज़िंदगी में उन लोगों ने कष्ट किया है, प्रॉब्लम्स झेले हैं, उनको भूल के अपनी ज़िंदगी को काफ़ी अच्छे से मौज मस्ती में निकाले। मेरी एज ट्वेंटी फोर।
ट्वेंटी फोर है तो 24 साल की एज में कहीं आपने ऐसा फील किया या फिर कहीं आपका जो है बेइज्जती कहीं आपकी हुई?
हाँ। आ, ऐसा तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ बचपन में थे तो जैसे मैं सरकारी स्कूल से पढ़ा हूँ, तो जाते थे सरकारी स्कूल में तो रास्ते में बच्चे वैसे बोलते थे कि अरे वो तो लंगड़ा जा रहा है।
हम्म। अच्छा।
फिर भी मैं उसको इग्नोर करता था। वहाँ पे बहुत बुरा लगता था कि वो भी, लेकिन बच्चा ही था, मैं भी बच्चा था, मैं तो किसी को कुछ नहीं कहने जाता था, लेकिन और बच्चे तो जो बदमाश होते थे वो बोलते थे, वो देख लंगड़ा जा रहा है, लंगड़ा है, लंगड़ा, ऐसे थोड़ा तो बुरा लगता है।
ओ। हम्म। हम्म। हम्म।
पर लेकिन अगर उसको आप उसके पीछे भागिएगा तो नहीं होगा, आप उसको अपनी ताकत बनाइए। मैं ये कहूँगा कि एडमिशन ले, काफ़ी अच्छा है, पढ़ाई भी अच्छी है यहाँ की, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, हरी भरी है पूरी यूनिवर्सिटी, लोग काफ़ी हेल्पफुल है, और एडमिशन लेंगे तो काफ़ी बेटर होगा इन लोगों के लिए।
तो ये भाई साहब थे आज हमारे साथ। भाई साहब आप आपसे बात करके हमें तो सीरियसली बहुत अच्छा लगा और आपकी लाइफ के बारे में थोड़ा सा बात की। बाकी हमारा उद्देश्य ये नहीं था कि आपको मतलब किसी तरीके से, बट हाँ ज़्यादा से ज़्यादा Pwd के स्टूडेंट्स को हमारी ये वीडियो हम पहुंचाएंगे, जैसे कि वो जो हैं घरों पे हैं उनको एक आशा उम्मीद की किरण जगेगी और या फिर वो यूनिवर्सिटी से कहीं ना कहीं कनेक्ट होकर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के सोचेंगे।
नहीं नहीं नहीं, सही बात है। हाँ। हम्म हम्म। उम्मीद, हाँ सही बात है।
तो भाई साहब अपना नाम डिपार्टमेंट के साथ दोबारा से बता दीजिए।
हाँ, मेरा नाम राहुल रंजन वर्मा हुआ और मैं अभी एमएससी डिजिटल सोसाइटी का स्टूडेंट हूँ, फाइनल ईयर का।
तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी के लिए बस इतना ही, लेते हैं अलविदा।
Thank you.
यूनिवर्सिटी के बास्केटबॉल कोर्ट से आप हमें देख रहे थे और भाई साहब थे हमारे साथ, इनसे बात करके बहुत बढ़िया लगा। अभी के लिए बस इतना ही, क्योंकि इनके क्या है दोस्त हैं जो वहाँ पर वेट कर रहे हैं। क्रिसमस क्रिसमस पार्टी मनाने के लिए आज ये अजमेर जा रहे हैं। तो और बाकी यूनिवर्सिटी के हर एक अपडेट हम टाइम टू टाइम देते रहे देते रहे हैं और देते रहेंगे। हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम यूनिवर्सिटी के हर एक चीज़ को आपके सामने पेश करें, हर एक चीज़ को, चाहे वो पॉजिटिव है चाहे वो नेगेटिव है, उसको यूनिवर्सिटी को आप तक लेकर आके आते रहें। और विश्वविद्यालय में एडमिशन अगर आपने नहीं लिया है तो Cucet के द्वारा जो है यहाँ पर पेपर दिया जाता है और उसके दौरान जो है कट ऑफ वगैरह निकलती हैं। वो आगे की प्रोसेस है, इस पर भी हम एक वीडियो बनाएंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, लेते हैं अलविदा। Thank you so much.